यह व्रत भाद्र प्रत पूर्णिमा को किया जाता है उमा महेश्वर व्रत के दिन माता पार्वती और भगवान शंकर की पूजा की जाती है उमा माता पार्वती का ही एक नाम है और महेश्वर भगवान शिव का एक नाम है यह व्रत माता पार्वती और भगवान शंकर को प्रसन करने के लिए किया जाता है हिंदू धर्म में कई ऐसे वरत हैं जिसमें भक्त को माता पार्वती और शिव की पूजा की जाती है जिसमें से एक वरत उमा महिश्वर का वरत भी है इसका पूजा विधान क्या होता है? यह वरत भाद्रपद मास की पूर्णिमा तिथी को किया जाता है स्नान आदी करने की बाद शिवजी की प्रतिमा को स्नान कराकर पुष्प, अक्षत, रोली, धू, दी, विपलव पत्र, निवेद्ध, आदी से पूजा अर्चना करनी चाहिए रात्री के समय किसी भी शिव मंदिर में जागरन, अर्थात, जगराता करना चाहिए उमा महेश्वर की पूजा अर्चना आदी से निवरित्ध होकर ब्रह्मनों को भोजन कराना चाहिए ततपश्चात उन्हें यथा संभव दान दक्षिना देकर उमा महेश्वर व्रत का समापन करना चाहिए मत्से पुरान में उमा महेश्वर व्रत का विधान वा इसका विधान दिया गया है ऐसा कहा जाता है कि एक बार रिशीर दुर्वासा भगवान शिव शंकर जी के दर्शन करने के पश्चात लौट रहे थे लौटते समय मार्ग में ही रिशीर दुर्वासा जी की भीट विश्णु भगवान जी से हो गई रिशीर दुर्वासा जी ने शिव जी द्वारा उन्हें दी गई विपलव पत्र की माला भगवान विश्णु जी को दे दी भगवान विश्णु जी ने यह माला खुद के गले में धारन ना करके अपनी वाहन गरुड के गले में डाल दी यह सब देखकर रिशीर दुर्वासा जी ने इसे अपना अपमान समझा और वे बहुत क्रोधित हो गए रिशी दुर्वासा क्रोधित स्वर में विश्णु जी से बोले तुमने महादेव शिव शंकर जी का अपमान किया है इससे तुम्हें लक्ष्मी जी छोड़ कर चली जाएंगी और तुम्हें बैकुंठ लोक के साथ साथ शीर सागर से भी हाथ धोना पड़ेगा शीश नाग जी भी तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकेंगे यह सुनकर विश्णु जी ने रिशी दुर्वासा जी के समक्ष हाथ जोड़ कर इस श्राप से मुक्त होने का उपाई पूछा क्रोध शांत होने पर रिशी दुर्वासा जी ने विश्णु जी को बताया कि उन्हें उमा महेश्वर वरत करना चाहिए तब ही तुम्हें खोई होई वस्तुएं वापिस प्राप्त होंगी तब विश्णु जी ने इस वरत को किया उमा महेश्वर वरत के प्रभाव से लक्ष्मी जी समेब सभी शापित वस्तुएं भगवान विश्णु जी को पुन्हें प्राप्त हों गई